पार से हाहाकार है सारा पानी दिल्ली में है ये हर्याना की हथनी कुंद बराज से बहते हुए यमुना में आया है सियासत धारदार है दूसरों को आदेश निर्देश की बजाय की खुद क्या कर रहे हैं वो तो बताईए आपने क्या किया वो तो बताई आपता पर आर पार है रात को भी मैंने कई ओफेसर से स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट की कि NDRF को बुलाईए बड़ सर वो माने नहीं रात की ये समय नहीं है कि हम किसी के ओपर ब्लेम करें या कुछ और का टिपनी करें नवस्कार नवस्कार आप देख रहे हला बोल आपके साथ मैं हूँ अंजना ओमकर्षप दिल्ली में पानी कैसे डूबी राजधानी आज इसी पर चर्चा करेंगे यहाँ पर तमाम छात्र हमारे साथ जुटे हैं जो प्रश्न करेंगे लेकिन पहले आपको राजधानी का हाल बता दे क्यूंकि राजधाट पानी में डूब गया है लाल किले में पानी का गुस्पर्ट हो गया है आईटियों में पानी भर चुका है सडके गायब हो गई है लोग अपने घरों में रहने को मजबूर है यब उना खादर का इलागा हो रिंग रोड पूरी तरह से कई जगों पर कॉड़न ओफ करके बैरिकेडिंग के जर्ये रोक दिया गया है ये ड्रोन से तस्वीरे हम आपको राजधानी दिल्ली की दिखा रहे है यकीन करना मुश्किल है आईटियों पर पानी इतना भरा हुआ है कि वहाँ पर आने वारी तमाम सडकों को बैरिकेडिंग के जर्ये कट ओफ कर दिया गया है दूसरी तरफ बस्तियां ऐसी है जहाँ पर लोग घरों में कैद है ना उन्हें बिजली मिल रही है ना पीने का पानी मिल रहा है ना उन तक राशन पहुँच रहा है कई पौर्श इलाके भी है जहाँ पर पानी घुस चुका है जिसमें सिविल लाइन्स का पूरा इलाका है कई जगों पर अगर यवना खादर में आप जाएंगे तो देखेंगे या तो अब गाड़ियों की जगा बोट में चलने की नौबत आ रही है राज़ानी दिल्ली में या घरों में कैद होकर चुक्चाप पड़े रही है आखिर जिस किल्लत का सामना कर रही है इस वक्त दिल्ली उसके लिए सिर्फ कुद्रत को ही जिमेदार ठेराया जा सकता है या फिर उस बद इंतजामी पर भी उंगली उठेगी जो मौझूदा सरकारे करती हुई दिखाई दे रही है लेकिन होता क्या है दिल्ली वाले देखते हैं कि एलजी और दिल्ली सरकार बीट सड़क पर कैमरा के सामने आपस में ही भड़ जाते हैं यानि इंतजाम गुल लेकिन सियासत फुल आज इसी पर चर्चा करेंगे तालियों के साथ आप समी का बहुत-बहुत स्वागत हमारे साथ जुदने के लिए दॉक्तर रजय आलोग राष्टर प्रवक्ता भीजेबी के तालियों के साथ उनका स्वागत कीजे देश की सबसे पुरानी पार्टी दिल्ली की बाढ़ को लेकर पिम मोधी पर निशाना साथ रही है जैराम रमेश ने ट्वीट किया प्रधान मंत्री नई दिल्ली में बाढ़ की स्थित के बारे में जानकारी लेने के लिए पेरेस से ग्रह मंत्री को फोन किया यह अच्छा है कि उन्होंने इतनी चिंता की जब वो अमेरिका में थे और मणिपूर जल रहा था तब ऐसी कोई कॉल क्यों नहीं की गई वो अभी जब फ्रांस में है तब भी मणिपूर जल रहा है लेकिन ऐसा लगता है कि उन्होंने मणिपूर पर पूरी तरह मौन ब्रत पर रहने की शपत लिली है कि कहां सो रही थी केंज सरकार कहां सो रही थी हर्याना की सरकार जिसके और उसी के साथ दिल्ली की सरकार के जिवाल जी की तुई नों में कोई कॉलनेशन ही नहीं दिल्ली की जनता को छोड़ दिया भगवान भरों से दिल्ली की बाल को लेकर सियासत फुल स्पीड में है लोग बेहाल है लेकिन नेता आरोब प्रत्यारोब का खेल खेल रहे हैं तीन दिन हो गए दिल्ली भी डूबी है लाल किले की दीवारों से शीश महल के दर्वाजे तक पानी भरा है यहां तक की नेगम बोध घाट भी डूबा है यहां तक पर यह एक्स्क्लूसिव तस्वीर आप देख रहे हैं लाल किले के अंदर की जहां पर बाड का पानी अंदर तक पहुच गया है यह शीश महल है जहां पर आपको तस्वीर हम दिखाएंगे किस तरीके से रिंग रोड का जो पानी है वो मुखे दुआर से आगे की तरफ बढ़ता हुआ फिलाल जो है वो नजर आ रहा है इस वाद हम मौझूद है निगम बोध घाट के ठीक में गेट के बाहर आप ये देख सकते हैं निगम बोध घाट का में गेट बंध है तमाम जो अंदर जो भी लकडिया वगरा थी आप देखिए सब बैकर के गेट तक आ गया है गेट पे कितना पानी है वो सामने शक्स को देखके अंदाजा लगाये जा सकता है कि वो गेट से पहले ही लगभग उसके कमर से उपर पानी चला गया है यहां पर परसो सोसुर जी का अगनी दी थी तो वो ही फूल चुक ने आना था लेकिन अब अंदर जाने है कुछ होई निया कुछ पता भी नहीं चल पा रहा है कि कुछ अंदर मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा पानी का लेवल किया है कुछ समझ भी नहीं आ रहा है अब अंदर दिल्चस पिये कि दिल्ली में दो दो सरकार आपदा के वक्त दोनों सरकार साथ दिख भी रही हैं लेकिन पोल कैमरे पर ही खुल जाती है LG और CM साथ दिखे तो CM के साथ खड़े मंतरी ने NDRF को लेकर सवाल उठा दिया तब उप्राज यपाल को बोलना पड़ा कि सियासत करने का वक्त नहीं है सर एक निवेदन है चोटा सर रात को भी मैंने कई ओफेसर से स्पेसिपिकली रिक्वेस्ट की कि NDRF को बुलाईए बड़ सर वो माने ही नहीं रात को अब आई ए एंड़ा ए थैंक्यू है वक्त सर रात को आ जाती तो बहतर हो जाता सर अश्वरी जी को मैंने कहा पर लिखा मैं भी बहुत सारी चीज़ें कह सकता हूं लेकिन उसकी जरुवत नहीं है हमें इस वक्त ये देखना है कि हमारे लोगों को कोई तकलीप नहीं हो और जो प्राब्लम हमारे सामने हैं हम उसको स्वालू करें यह सारी चीज़ें बात को हो सकते हैं हाला कि NDRF की टीम लगातार मोर्चे पर डटी लगातार पानी में डूबे इलाकों से लोगों को निकाल रही है दिल्ली के मंत्री फिर भी NDRF की शिकायत कर रहे है आरोप है और प्रत्यारोप है वार है और पलटवार भी दिल्ली की सरकार को तो बिल्कुल ही कुछ नहीं कर रहा है जो तकलीफ है वो तकलीफ इस बात की है कि आप दूसरों को आदेश निरदेश की बजाए कि खुद क्या कर रहे है वो तो बताईए आपने क्या किया वो तो बताईए बहुत दुक्की बात है कि ऐसी आपातकाल स् पिस्यासी रसाकशी में हतिनी कुंड बराज से छोड़े गए पानी को लेकर भी घमासान है। पिस्यासी रसाकशी में है। ये तालियां हम इसलिए बज़वा रहे हैं क्योंकि अब अपने दर्षकों के सामने हम दो तस्वीरे दिखाना चाहते हैं। 45 साल पहले राज़ानी दिल्ली का हाल जब 1978 में बाड़ा आया था और अब देखें 2023 का हाल। तब तो फिर भी लग रहा है कि नाव में लोकों को ले जाया जा रहा है कई लोग पैदर भी निकल रहे हैं सामान ले कर जा रहे हैं। और वही स्थिती आज साल 2023 में भी दिखाई दे रही है जसका तस मामला बना हुआ है क्या अगर हम सुएज सिस्टम को अपने बहतर करते हैं। जरा टाइम मिल जाये तमाम सियासी पार्टियों को तो वो शायद इस पर जोर दे और बहतर परिस्थिती दिल्ली वालों के लिए बने। तो ये दो एतिहासिक तस्वीरे आपके सामने हम दिखा रहे हैं। क्योंकि LG एक तरह से केंद्र सरकार का प्रतिनिधित तो कर रहे हैं। और NDRF की भूमिका को लेकर आज उनसे प्रश्न किये सौरभ भारद्वाज मंत्री दिल्ली सरकार ने। अब सवाल है कि अगर समन्वे नहीं होगा आप बीजेपी वसेज आप करते रहेंगे तो फिर दिल्ली की जनता कई बस्तियों में राशन ही पहुंच रहा है बिजली नहीं है पीने का पानी नहीं है लोग देखिए सामान लेकर इस गंदे पानी से निकलने को मजबूर है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और ये बिल्कुल सम्वेदना की बात है कि समन्वे होना चाहिए। लेकिन सवाल ये उठता कि समन्वे अगर आप करना चाहें तो वनवे ट्राफिक समन्वे से नहीं होता है। टूवे ट्राफिक होने चाहिए। NDRF रात में पहुंच जाती किया गया 169 जानवरों को हमारी गायों को रिस्क्यू किया गया आम आदमी पार्टी का एक आदमी नहीं था हमने तभी रात से हमने कुछ इल्जाम नहीं लगाया यह सौरभ भारदौाज में शुरू किया है तो यह जी ने कहा कि यह समय नहीं है इन सब बात करने का हम लोग ब साफ करवा ली जाती तो फिर यह हरकत नहीं होती है मेरा एक और मानना जी जो आप ध्यान नहीं दे रही है जो आज दिन भर प्रमुक्ता से आज तक निचलाया है 2019 में आया आप लोग सब की जानकारी के लिए है हतनी कंड वराज जिसका भी केजरिवाल जी हमारे सुपर सब्सक्राज हुआ 2021 में साड़े च्छे लाग क्यूसिक डिस्चाज हुआ बाढ़ नहीं आई आज क्या कारण ने 2023 में कि समात्र तीन लाग साथ हजार क्यूसिक डिस्चाज से बाढ़ की नौबत आ गई क्या यह सिर्फ सिल्ट और नालियों से हुआ है नहीं इसका एक और क चाहूंगा कि आस तक अपनी खोजी टीम को भेजे इसको परताल करने के लिए आपको पता है यहना का जो फ्लोइंग बैड है उसका टोटल एरिया बाइस परसेंट इन पिछले धाई सालों में घट गया कैसे घटा जितने लोग दिल्ली में हैं यहना किनारे रहते हैं वो स सब्सक्राइब कर जवाब दीजिए और साथी उसके बाद से अभेजी फॉरण आ रही हूं चुकि आप दिल्ली सरकार में है और क्या उनका यह दावा है कि रात में चार साड़े-4000 लोगों को NDRF ने रेस्क्यू किया तो क्या जूट बोला गया कि NDRF के टीम रात नहीं सुबह आ गये थे पहली चीज़ जहा है इनों ने कहा है इनके वालेंटियस मैं आपको गैरेंटी से कहते हूं एक भी हाफ पैंट वाला जमीन पर नहीं था नाइंथ तारीक से नहीं था हमारे मिनिस्टर्स ओनरेबल सी एम हमारे काउंसलर मतलब मतलब यह इंकी हिजत है भा कोई भी कोई भी कोई इनका कारे करता जमीन पर नहीं का करता है यानि हाफ नहीं कि उनको भी मौका मेला मुझे भी मिलना चाहिए इनका कोई कारेकरता जमीन पर नहीं था इनके सारे सांसत गायब थे इनके LG साहब गायब थे मैं जिम्मेदारी सकेति हूं वो अब आने लगें जब हमने बार-बार मुद्दा उठाया हमने चिठी लिखी कि इंटर्वेंशन की जरुवत है क्योंकि एक इंटर स्टेट इशू है यह यमुना में दिल्ली का पानी नहीं है अभी थोड़ी देर पहले सोमा सेन रॉय जो आईमडी की बहुत प्रसिद्ध साइन्टिस्ट है उन्होंने भी कहा कि जो यमुना में पानी आया है यह उपर हिमा कि सेक्टर 124, 125, 135, 137, 168 पानी में डूबे हुए आपको पता है हिमाचल में क्या चल रहा है अब मेरी एक सिंपल सी बात है आज इन्होंने अभी आपके बोलते ही कुछ ड्रोन तस्वीरे नॉड़ा कि आई है हम अपने दर्शकों को ज़रा दिखा रहे हैं देखिए प्रनॉमना नहीं है यमुना के जलस्तर बढ़ने से यह इलाके भी प्रभावित हो रहे हैं अगर यह पानी थोड़ा समयधारी दिखाती वहां की सरकारे और पानी डाइवर्ड कर देती तो ना उत्तरप्रदेश का यह हाल होता ना दिल्ली का यह हाल होता इनको जान बुझ सरकार है नौ साल से थोड़ा इंटेलिजेंटली बात करते हैं गर्मियों में क्या होता है गर्मियों में पानी नहीं होता कहीं पर गुंदेल खंड में तो पानी के लिए लड़ाईया हो जाती चाको चूरी चल जाते हम न्यूज रिपोर्ट परते हैं यहां अब बारिशे ह और यह तो हर्जगा फ्लाड हो रहे हैं हिमाचल में फ्लाड हो रहा है उत्रखंड में फ्लाड हो रहा है उत्रप्रदेश में फ्लाड हो रहा है पंजाब में फ्लाड हो रहा है हर्याना में फ्लाड हो रहा है दिली में फ्लाड हो रहा है यह क्यों कि इस निकम्मी सरकार में सिरफ खरीद फरोद की राजनीती की ये नहीं कि डाम बना दे डाम स्टोर करता है पानी सब सरकारे अग्रीमेंट कर चुकी है कि हाँ डाम बना और हमें पानी दो इनसे पूछ लिजे कितने बना है उत्राखंड में डाम होना चाहिए कि नहीं जब सारा पानी महां से आता है ये उत्राखंड ये सेंट्रल गर्मेंट किस काम की है एक डाम नहीं बना पाई इतना सालों में ये जरूरी है ताकि पानी की पूर्ती गर्मियों में हो और ऐसे मौसम में डाम अब्सॉब कर पाई जवाब दीजेगा एक बार दूबे जी का जवाब ले ले एक सेकंड़ एक सेकंड़ पैरिस में मुख्यतिती के तौर पर नाशल डे परेड में पीम को बुलाया गया था तो वो अपना ट्रिप कैंसल कर देते क्योंकि दिल्ली में वाटर लॉगिंग हो गया अंजना जी देखिए दिल्ली डूब रहा है मनिपूर जल रहा है पुदान मंत्री जी का मन पैरिस में मचल रहा है मैं इसलिए कहता हूँ कि जब वो हिंदूस्तान में थे तब उनका दिल द्रवित नहीं हुआ अभी मुँ में मीठे वचन है रधाय में कपट का भाव दोनों को नहीं है सत सुनने का चाव सच क्या था यह मैं नहीं कह रहा हूं यह ओफिशल रिपोर्ट है दिल्ली सरकार की वो कह रही है दिल्ली सरकार की रिपोर्ट यह कह रही जो अंजना जी ने बताया कि 90 प्रतीशत तक दिल्ली की पेरिफेरी में 90 किलोमीटर की ट्रंक लाइन है बड़ी ट्रंक लाइन सिवे में उसको साफ नहीं किया गया प्रधानमंत्री जी जब आप आठ साल से यहां थे तो आपने सुध नहीं ली इन लोगों ने एक भी बार सुध नहीं ली ऐसा क्यों किया आप अच्छा है दिल्ली में कुछ बैटना नहीं दोनों पर बरसना है तो आप तय कीजिए ना इसका अ अरे आप दिल्ली में रहने की विवस्था किजिए धंग से आप आठ साल यहां थे आरोप अम्बीर आप पर यह और मैं लिए हो गया आप चाहे तो रिपोर्ट का वह रहे हो गया हो गया अपनी नापनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालते और उपास उडाते अरे आप ति बचों की हालत देखिये बस्तियों में आपने कह दिया बस्तियां बस गई रिवर बैसीन पे अरे आप क्या कर रहे हैं उनको बसाने का दाई तो आपका था अगर वो बस गए हैं तो खाने से मौताच कर देंगे इसनी बड़ी बाड़ आई है बहुत अफसोस हुआ कि आज बाड़ी दंता पार्टी के बाशन कितना ने गरीब बच्चों गरीब परिवारों को दोश दे रहें अपने प्रधानमंत्री की तरफ नहीं नहीं मैं जिसी बाट कर दो सुनिये ज़िए वह जली कटी बुआ दिखा है अपने जली कटी बुआ हर मौके पे अपने भाई को बता देना चाहता हूं मैंने ग्रे मंतरी को एक खत लिखा है कि हतनी कुंद बराज को रोग दिया जाए नहीं तो उसका पानी यहां पे दिल्ली को डुबा जाएगा अभी खुद कह रही है कि उत्तर पर हर्याना पंजाब हर जगा बाड़ाई हुई है हतनी कुंद बराज क अगर रोग दिया जाए तो डिया है किया होगा पंजाब का उसके चिंता नहीं बराज को भी जाए पहली बात न कि पढ़े लिखताइन है पहले लिखे को भुद को हमक्र मंद्रियों इंडिया अइटी और इंडिया ब upgrad कोया चाहँ बजी रोक सकता या पहले खत्ल लुब रहे हैं हमारे इसाथ नहीं थे चलिए इनकी बात माल लिया तो फिर यह भी माल ले कि राद बार आपके सारे मंत्री विदायक वहां पे करतं कर रहे थे बाढ़वाल एरिया में एक भी नजर आया क्या कोई तुसी बास अगर सरकार नहीं समलती है तो इस्तिफाद दे ह अगले साल वो यमना बाड़ने आएगी, गैरेंटी के साथ कहता हूँ, गैरेंटी के साथ कहते हैं, सरकार नहीं समझती है, आज इस्तिफादे ने, अगले जुलाई में अगर बाड़ा गई ना, फिर हमसे आप सवाल कीजिएगा, अंतिम बाद, अंतिम बाद, अद्वर्टी में आपकी चुनी हुई सरकार का क्या काम है, यह उना की सफाई का वादा आप ही ने किया था ना, तो डी सिल्टिंग भी तो उसी का हिस्सा है, एक सब्सक्राइगा, बाड़ा है, तो इन्हों ने नहीं किया, अगर कही पर लो और सिच्वेशन हो, इन्हों ने नहीं किया, तो फिर आपका अजेंडा क्या है, आप क्या करते हैं, MCD में भी अब आपकी जीत हो चुकी है, आद मूलिए, अंजना जी, मैं आपको पूरी जिम्मदारी के साथ बता रहे हूं, कि डी सिल्टिंग जो डेली की ड्रेंस थी, वो कम्प्लीट हो चुकी थी, मैं आपको ये भ अपने मुख्यमंत्री हर्याना के, वो भी कह रहे हैं, ये आपदा है, और उपर से पानी आया है, और हमारे पास ऑप्शन नहीं था, अवे जिल्टिंग कराना चाहिए था या नहीं कराना चाहिए था, बिल्कुल काम चुर्ण रहे हैं, अभी मैं बतारी हूं आपको, आई आईटियो बराज है, जो आप पूछ लीजेंस, अकर ये माने या ना माने कि वो आईटियो बराज हर्याना गवर्मेंट की जिम्मेदारी है, ओखला बराज यूपी गवर्मेंट की जिम्मेदारी है, ये है यहाँ पर डिस्ट्रिब्यूशन ऑफ पावर, कुछ कर नहीं सक जो इरिगेशन पर एक्सपोर्ट है, जो इरिगेशन पर एक्सपोर्ट है, उन्होंने कहा कि दिली सरकार को एक सुझाओ बेजा था कि डिसिल्टिंग और नालियों की सफाई कैसे करनी है, और उसको सिरे से खारिस कर दिया हमारे पढ़े लिखे मुक्यमंतरी आईटी पर देखिए अब आपके तो अनिल विच साथ के घर में घुज़्याभी तो इनके दरवाजे तक ही पहुचा बताए जा रहा है, मुक्यमंतरी के जिवाल के चिवाल के पर देखिए, आप देखिए, अब आप आप देखिए, अब आप आप लगज़ाब कर दे आए, लेकिन आनिल विच के तो घर में घुसा हुआ है जिस्वेल भूझे वाला अनिल विच तो उस पर लड़ रहे हैं और उनकी तरह नहीं कि लोगों कि निया कि और ना में गंटे की सब्सक्राइब कर दो चाहिए था लेकिन ऐसे नहीं चाहिए तो उनका इक स्टेटमेंट आया जो सर बहुत हर्ट किया कि आपने बोला कि पूल के नीचे जो रहते हैं उनके का सब तो गरीब जाए क्या उनका जानगा कोई वैल्यू नहीं है सर मेरा यह सवाल है आपने वह है वहाँ पर कि यहां पर यहां पर किसी भी नहीं रहना है चाहिए वो अमीड हो चाहिए गरीब हो वहाँ पगर सरकार लोगों को बसाने लगेगी कल को अगर उनकी जान पे खत्रा आएगा तो यह जिमेदारी किसकी है लोगे इस बहस करने से क्या बाद डूब रहे है वह बच जाएगी यह सवाल पूछ रही है तो आप बहस में क्यों आईगी चलिए बाएगी प्रश्न तो किया जाएगा ना प्रश्न तो कुई पूछाए जाएगा चलिए मेरा सवाल है आपकी उससे कि जो हमने देखा कि 1978 में कैसी बाढ़ आई थी और आज 2023 है एक अरसा हो गया और हम जसके तैस्ट वैसे ही है कि हमारी अगर डिसल्टिंग हुई होती तो आज ऐसी नौबत तो आती नहीं दो तीन प्रश्न एक साथ लेते हैं जवाद बीजे जैसे अर्विन केजरिवाल जी ने बोला था कि हम जब सीएं बनेंगे तो हम दिली को पारिस बना देंगे पारिस तो नहीं वेने ज़रूर बन चुकिया दिली तो क्या दो अब ले लो पानी क्या वो पीड़ितों का मजाग बना रहे हैं और एक और बात थी मेरे पास कि कहते हैं जी उनका स्टेटमेंट आया है अभी और और कहता कि उन्होंने बोला और नेक्स आया कि जब कभी भी नेशन के बारे में कुछ होता है नेशन में कुछ भी अच्छा ह पीस है कि जब बात देश की हो रही है रफाल वहां पर देखिए ना दूबेजी दे रफाल आसमान में वहां उड़ रहा है बहुत तेजी से जिस पर भरशाचार का मुदा राहूल गांदी जी ने उठाया था उसके चौकीदा रहा रहा था एक सकॉर्पीन पंडुबियों की यूपी आई वहां फ्रांस में इस्तेमाल होगा चात्रों के वीजास बढ़ाए जाएं यह कहरे हैं भारत के गर्व और सम्मान की बात है ऐसे में उसको दिल्ली से जोडने का नहीं है जिम्मेदारियों से जोडने का है प्रधान मंत्री जी का दाई तो था जब यहां थे किसका था अब उसपर भी कहें तो आप सवाल खड़ा करते कि विश्व भर में अरे विश्व भर में क्या किया उस पर बहस करिए गालक से जी एसपी से बाहर कर दिया मोधी जी ने जब ट्रम्प को वहार गले लगाया था ना 2000 आइटम जो हम ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर मैं मेरा सवाल आपसे हैं यहां पर जो मैं डेली उनियर्सिटी का स्टूडेंट यहां पर दिल्ली टाइटैनिक बनते जा रही है और हम लोग ओशन गेट ओशन गेट सब्मरीन के सवारी आप मुझे यह बताईए जो हमारा जो डेली उनियर्सिटी का सबसे रिनोंड कॉले यहां पर वेस्ट लाइन के तक फ्लर्ट्स है तो आप मुझे यह बताईए तो दिल्ली का ड्रेनेट सिस्ट्रम इतना वीक है दिली का इंडिया की और मेरा यह विजिए और मेरा यह आप मेरा जो पास्ट में जो बीजेपी पावर में रहे हैं मेरा आप सभी सवाल है क्या अबने फ्यूचर को देखते हुए नहीं अपने ड्रेजरेंट सिस्टेम पे वर्किया कि कभी इतनी ज्यादा बारिश हो जाएगी तो क्या हालत होगी दिल्ली की और पुछे हाँ मेरा सवाल यह है कि देली उनिवसीटी का जैसे कि अभी कोई काम नहीं हो रहा है जो उनिवसीटों को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें दिल्ली के मन्तरी आरोप लगा रहे हैं कि हाथनी कुन बैरास थे चोड़े हुए पानी से डिली में बाढ़ारी है तो दोनों ही राज बाढ़ के पानी से डूबे हुए हैं आप लोग जो आरोप लगारे हैं यह वाला हाल, 1978 में अब से कम पानी का स्थर्ता फिर भी बाड़ा गई थी, अभी जो है वहाँ पे लो लाइंग एरियास अफेक्ट हुएं, इसमें कोई डाउट नहीं है, rescue operation चल रहा है, rehabilitation operation चल रहा है, about 21,000 people have been rehabilitated already, उनको खाना, रहना, food, सब कुछ प्रवाइड किया जा रहा है, दूसरी ची, drainage system से इन्होंने पूछा मुझसे, drainage system, ये मुझे कहते हुए बड़ा बुड़ा लग रहा है, कि 15 साल तक MCD थी, भाजपा थी MCD में, हम अभी अभी जीतें आपके सामने हैं, पर at the same time, 2018 की एक IIT Delhi की रिपोर्ट है, जिसने पूरा नक्षा बनाये drainage system को लेकर, जैसे डाल-डांड का होता है, वैसे drainage का system नक्षा बन चुका है, वो already under implementation है, उसको शुरू है, अभी कुछ ही टाइम हुआ था, उससे पहले हम लोग लगातार desilting कर रहे थे, जो PWD, क्योंक ये दिक्कत और पानी पढ़ जाए चाहे दिली में, 41 येर का record टूटा है इस बार, अगर अगले साल 100 येर का भी record टूटेगा, तो ये स्थिती नहीं होगी, अगले साल पका, 100% all ready, आप देखिए अंजना जी, आप देखिए, 14 जुलाई record करके रख ले, कर लीजिए, आप बिल्कुल कर लीजिए, हमने जो कह दिया, हमने करा है, आप बिल्कुल कर लीजिए ये रिकॉर्ड, हमें कोई problem ही, मैं 14 जुलाई को यहां होंगी, अगले साल 14 जुलाई को ऐसी बहत नहीं करने पड़ेगी, 100% कुछ नहीं होने वाला, तो इन बच्चों का भवेश उज्व में आप BJP को ब्लेम करती है, कि पानी वहां से आ रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी सरकार को कुछ ऐसा बंदोबस करना चाहिए था, पहले से ही, जो आपकी दिल्ली को डूबना ही ना पड़ता, आपका प्रशन हो गया है, आपकी प्रियोर्टी क्यों नहीं होते है, आप कीचर उचालते हैं, वो आप पे उचालते हैं, हम लोग का प्रियोर्टी बनेंगे, हम लोग हाथ मलते रहेंगे ऐसे बैठके, हम हमारे लिए प्रियोर्टी शुरू से सिरफ जनता रही है, आपको मैं पूरे, फुल रिस्पॉंसिबिलिटी बताती हूं, नहीं नहीं अनफॉर्चुनेटली फ्लड्स हुए हैं, अनफॉर्चुनेटली बारिश हुई है, इतनी जादा, नहीं है, तो क्या मीदिया क्यामरे के सामने ही मिस्टर सक्सेहरा से सवाल हो सकता था, अंजना जी, बहुत जरूरी है कि आप समझें कि इन्हों ने कहा कि मिलके सरकार चला है, वो आप ही के अंडर है, तो जाहिर तो पर आपके दर्वाजे पर प्रश्ण पहुंचेंगे कि आपने क्या किया, हम तो कहने हैं, हमने क्या किया, बिना रिक्वेस्ट के आठ यूनिट NDRF पहले चली गई, रिक्वेस्ट आई कल रात में दस बे तक NDRF चली गई, आज स की आप तो कचलान के सिविल डिफेंस ने काटा, कितनों का चलान काटा बिना मास्के तुरंत रोड पायायते थे सिविल डिफेंस हाले, कि तो काटा हाँ उठाए तो, तीन दिन हो गय, प्चार हाँ उठे ना, सब कोई गारी ने चलाता है यहां पे, अब सुनी एक मिन्त, आप दीन दिन होगे, फ्लेट आई हुए एक भी सरकार कर अपून्टेट, एक भी इसलीी डिफेंस वालाżej नहीं है लेकिन उनकी सालरीस जा रही है, ये देखिएगा अलग गटाला निकलेगा एक मीने के बाद, 50,000 स्वील डिफेंस वाले को इंपलॉई किया थक मेरS इन्या की लोगों का भला कैसे हो ये करते हैं ब्लेम गें माई वॉंट एवरी वान टू सी मैं हर बात का जवाब दे रही हूं और ये क्या कहते हैं ये नहीं किया वो नहीं किया ये बड़ी अर भी सरकार में आप एक करना आपको हैं तो हमने किसको बोले गया हूँ मेरा पहला क्वेस्चिन था मैं फिर से दोरा रही हूँ सबको पता होना चाहिए गर्मियों में आपको पानी की किलत होती है सारी इंडिया में और मॉन्सून में हर जगा पानी की ये हालत हो रही है आप सिरफ दिल्ली दिखा रहे उसके लिए डैम्स बनना ज़ूरी है उत्रा की लिए पार्टी के रहे हाई कि हमारी गलती नहीं है अब डेम नहीं बनाया है इसलिए हम डूब गए एक कह रहा है कि रीवर बेसिन में आपने उνक्रोचमेंट कर दिया इसलिए दूब रहें दोनों अपने दाइद को लेने को आपने देखा बहस में कितने निचले इस्तर तक एक दुसरे पर आरो प्रत्यारोप लगा रहे हैं रो बच्चे ने ठीक कहा कि उनकी चिंता नहीं है मैं फिर कह रहा हूँ प्रामानिक रूप से कि जो रूट कॉज है और रूट कॉज कहकर ही वो रिपोर्ट सम्मिट हुई है कि इन्होंने समय रहते काम नहीं किया हम हर अंजना जी ने आज कहा कि आप गयारंटी दीजिए कि अगले वर्ष ये परिसितियां पैदा नहीं होगी तो इन्होंने कहा कि हमें गयारंटी देती हूँ आप डी सिल्टिंग कीजिए 90 परसेंट आप सोचते हैं कि ट्रंक लाइन में अगर 90 परसेंट उसमें गाद अगर जमा हो गई है तो सो प्रतिशत दिल्ली दूबेगा ही डूबेगा हमारी सरकार के समय ऐसा कभी नहीं हुआ एक बात तो बोली है लेकिन जवाब भी दीजिए कि एल जी चुनी हुई सरकार से अगर सामना सामना भिड़ंती करते रहेंगे तो फिर आगर साथ चलना है न दिल्ली की जनता की चिंता है या अपनी चिंता है या आप से दुश्मनी है मैं आपकी बात का जवाब देता हूं पहले इनकी बात का अभे जुबे जी के बात का जवाब देता हूं दो दिन हो गए दिल्ली फ्लट से जूल रही है परसों से हम लोग देख रहे हैं कि दिल्ली के रिया डूब रहे हैं दो दिन से जहराम रमेज जी का आपने ट्वीट को सबसे अदा प्रधान मंत्री की की है यह बात डिल्ली का राज जब बना था तो बहुत सीमीत तरह से उसमें डिफाइन किया था कि किसकी पावस कितनी रहेंगी उस पावस का इंक्रोच्मेंट किया वह गलती की उस पावस का दूरुपयोग कि 10 करोड से उपर में कोई भी सैंक्शन के लिए कि एल जी के पास फाइल भेजनी पड़ेगी नौ करोड निनानवे लाग पंचानवे अजा सीश्मेल में लगाया दस करोड से नीचे रखा ऐसे से करते हुए एक करोड सी लाग पहुंचा दिया उनकी नजर ही नहीं थी पहले से तैयारी रहती तो यह हाल नहों अरे वहां देखना पड़ेगा इनकी बातों में मताई है इनके पस बड़ा सारा पैसा यह जूट प्रचार करते हैं यहां आके भी इन्हों ने एक सल्यूशन नी बताया मैंने तीन बार डाम की बात बोली एक नाम नीचान तो है सरकार छोड़ दिए एक साल में ठीक कर देंगें आप पड़े लिखें मुक्मंत्री हैं लगातार पावर चीनते हैं इनको जनता के मुद्दों से बिलकुल मतलब नहीं इनको मतलब है सरकारे तोड़के सरकारे खरीदने से इनको मतलब है जिन लोगों को इस सतर हजार का करप्र बुलाते है दो दिन पहले उनको अपनी सरकार में शामिल करके साफ करने से इन्होंने आज तक किसी स्टेट में इनको पूछ लीजे इतने सारे स्टेट से रहे इनके पास एक स्टेट बता दे जिसमें मुनाफ़ का बजट हो एक स्टेट जादा नहीं पूछ दो किसी स्टेट के लिए निये नहीं है दो खाने के दो आशामिल के लिए खाने के लिए लिए लाजमी पूछ ना कि प्राफट वाले बजट का क्या करें जब ऐसी स्थिती में आप इनके भरोसे ही रह जाते हैं अंजशना जी देखिया तो ब्या हुआ मैं टेकनिकल नहीं होना चाहरे थी बट आप कह रही हैं तो हो जाती हूं आपको ध्यान होगा कि अभी-अभी सुप्रीम कोर्ट ने सेट साइड किया ओडर एल जी ने का मैं बनुगा यमुना कमीटी के चेर्मन उसमें तनी लडाई होगे क्योंकि वो अपने आपको घुसते हमारी पावर्स में उसमें काम करते हैं न करने देते हैं सुप्रीम कोर्ट ने कहा तुम गलत हो तुम नहीं बनोगे अब यह भी स्टे हुआ है पूछ लीज हमारी एर्या में च्वारी शाथी यह जो भी घर नीचे है उसमसावेशा पाने निकलता है उसके वाद से पूरा पूरे जितने में चोड़े घर है उनमें पूरा पुरा जगा खुदी वी दिल्ली मिलती है बहुत परिशानी है जल्द जो होना था सो तो हो गया है बार तो तो आगे सेंटर और स्टेसंटर और स्टेंट गवर्फिन कि कि बारिश के रह साल नहीं आपने बूला कि केजवा सब्सके बस कि देश के जवाब दीजे देखिए सबसे पहली बात कि प्रधान मंतुरी जी का दौरा ऐसा नहीं होता है कि आज फिक्स हो गया ये एक देट में प्रधान मंतुरी का दौरा पहले से फिक्स था और वहां पे उनको बैसे डे परेड जो फ्रांस का सबसे हमारे देश में जैसे गंतंत दिवस है उस तरह वहां का बैसल डे परेड है अगर आप वहां नहीं जाते हैं तो दूसरे देश के सवाभिमान को भी ठेस पोचता है ऐसी हरकत भारत नहीं कर सकता है अब एक मिट एक मिट सुनिए जवाब सुनिए दूसरी बात ये दौरा जब खक्रक्स होता है तो विदेश दौरों कि एक हमी अहमियत होती है राजियों के digging इसके बाद इसकी कारवाही चालू करेंगे की अगर वह हमें देदे हम उनसे निवेदन करेंगे कि हमें देदें ताग्य हमें सब्सक्राइब बताते हैं कि हर्याना से कई बार रिक्वेस्ट की है लेकिन हुआ नहीं तो इस बार जब यह आफत आई है तो हर्याना से इस बार कहा जाएगा जब से अची बात है कि प्र्यांका जी जब उनके मुख्य मंत्री वोले तब भी चुप रही हुई आप पर बहस चलती रही जल्दी से एक क्लाइन का सवाल जल्दी से सर आप बोले जैसे दूसरे देश के स्वाभिमान के लिए अपने देश को डुबाना जरूरी है तो पैता है कि जब दिनली के रिहाइश इलाकों का यह हाल थो जो गरीब बस्तियां को अबात बात देश के सवाभिमान में की भात है और भारत के सवाभिमान के लिए प्रधान मंत्री वाहर जाना पड़ता है हमारे प्रदान मंत्री जी ने भी चिंटा भी अप्रोड के विमान में बेट कर पैरी जामीन पर हो रहा है वही स्टूडियोज में हो रहा है लेकिन दिल्ली वाले रहे साफधान परिस्तियां जो है वह हम आपको लगातात दिखा रहे हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस बहस में चुनने के लिए देश चुना के बाकी खब्रों के लिए आप देखते रहे हैं आज तक